बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर नंबर सेवन के numerical करेंगे। सेवन पॉइंट वन की स्टेटमेंट देखें। A wooden block measuring 40 centimetre multiply by 10 centimetre multiply by 5 centimetre has a mass 850 gram. Find the density of wood. ठीक है, अब उसने कहा है कि एक वुडन ब्लॉक है, वुडन ब्लॉक की उसने लेंथ, विड्थ और हाइट हमें दी है। ठीक है, अगर आप ये देखें, सपोज इस तरह का कोई भी एक वुडन ब्लॉक है जिसकी जो लेंथ दी हुई है वो कितनी है, 40 सेंटीमीटर है। ठीक है, और जो इसकी ये जो विड्थ है, विड्थ कितनी दी हुई है, विड्थ इज़ 10 सेंटीमीटर, और उसकी जो ये हाइट है, हाइट कितनी है, हाइट इज़ 5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो उसने हमें ये चीज़ दे दी है, साथ उसने उसका मास भी बता दिया है। मास कितना है, मास हमारे पास 850 ग्राम है। उसने कहा है कि इसकी डेंसिटी फाइंड आउट करेंगे, इस वुडन ब्लॉक जो है उस वुड की डेंसिटी कितनी होगी। ठीक है, तो हम अब इसकी डेंसिटी फाइंड आउट कर लेते हैं। जी बेटा, अब हम इसका डाटा लिख लेते हैं। डाटा में सबसे पहले आप देखें, आपको दिया हुआ है मास, आप यहाँ लिखेंगे मास कितना है, 850 ग्राम। आपको पता है मास का स्टैंडर्ड यूनिट क्या होता है, किलोग्राम। इसको डिवाइड करेंगे 1000 से तो आंसर आ जाएगा 0.85 किलोग्राम। ठीक है, मास कितना हो गया, 0.85 किलोग्राम। इसके अलावा उसने हमें दी हुई है लेंथ, लेंथ कितनी है, 40 सेंटीमीटर। ठीक है, अब लेंथ का स्टैंडर्ड यूनिट क्या होता है, मीटर, तो हम इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे, डिवाइड करेंगे 100 से। ठीक है, 40 डिवाइडेड बाय 100 तो आंसर आ जाएगा 0.4 मीटर। ठीक है, फिर उसके बाद विड्थ हमें दी हुई है, विड्थ कितनी है, विड्थ है 10 सेंटीमीटर। 100 से डिवाइड करेंगे क्योंकि ये लेंथ है, लेंथ का स्टैंडर्ड यूनिट मीटर होता है। 10 डिवाइडेड बाय 100 क्या आ जाएगा आंसर, 0.1 मीटर। ठीक है, उसके बाद हमें हाइट दी हुई है, हाइट कितनी है, 5 सेंटीमीटर, और हाइट भी क्या है उसका ऐसा यूनिट मीटर होता है, तो 5 डिवाइडेड बाय जब हम 100 करेंगे हमारे पास आंसर आ जाएगा 0.05। ठीक है, 0.05 मीटर। ये हमने सारी कन्वर्जन कर ली। अब उसने हमें क्या चीज़ कहा है कि क्या आपने फाइंड आउट करनी है, आपने उसकी डेंसिटी फाइंड आउट करनी है। तो डेंसिटी का स्टैंडर्ड यूनिट हमारे पास kilogram metre per second cube है, उसके अकॉर्डिंग हमने इसको सेट कर लिया है। हम क्या लिखेंगे, density is equal to mass over volume. ठीक है, अब यहाँ लेंथ, विड्थ और हाइट तो है, लेकिन हमने वॉल्यूम फाइंड आउट नहीं किया। हम वॉल्यूम फाइंड आउट कर लेंगे। वॉल्यूम किस तरह करते हैं, length multiply by width multiply by height. ठीक है, अब लेंथ कितनी है, 0.4 मल्टीप्लाई बाय विड्थ 0.1, हाइट है 0.05। ठीक है, जब इन सारी टर्मिनोलॉजीज़ को आप मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आंसर आएगा 0.002 और वॉल्यूम का ऐसे यूनिट क्या होता है? मीटर क्यूब, ठीक है। यहाँ भी मीटर, यहाँ भी मीटर, मीटर, जब metre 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 three time multiply हो रहा है तो क्या आ जाएगा? मीटर क्यूब। अभी हमारे पास वॉल्यूम का भी साथ में यूनिट भी हमने लिख लिया, वॉल्यूम भी फाइंड आउट कर लिया। अब density is equal to mass over volume. Mass कितना है? 0.85, ठीक है, और वॉल्यूम कितना है? 0.002, ठीक है। जब आप इसको डिवाइड करेंगे आपके पास डेंसिटी आएगी 425 किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर, ठीक है। डेंसिटी का ऐसे यूनिट क्या होता है? किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर। हमने इसलिए मीटर सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लिया और ग्राम जो था मास उसको हमने किलोग्राम में कन्वर्ट कर लिया। तो ये आपके पास उस वुड की डेंसिटी आ जाएगी जिसका आपको लेंथ, विड्थ और हाइट दी हुई थी, साथ में उसका मास भी दिया हुआ था।